तो यह आपो इस पॉइंट को भी नॉट कर लो आप 20 क्या होता है तो फ़र्ड पॉइंट आंटा है स्चुडेंट इसमें रूइ रिक्रिंगड डिपॉसिट अकउंट तो स्टुडेंट से थर्ड कनी गीब्यांट। इसको देखो ध्यान से डिपोजिटर केन डिपोजिट एफिक्स अमाउंट से हंडर्ड एवरी मन्थ फॉर एफिक्स पिरिट दामाउंट तुगैदर विद इंट्रस्ट इस रिपेड और और मिर्चॉर्टी तो स्टुडेंट्स ध्यान से सुनिये इस बात को कि जो मिनेबाद याल सालबाद हम कुछ मनी나равля चाहिते हैं जो इस को क जम्मा करवागा हैं वह हम नारी फिक्स मनी होती है वह जो में जम्नेर करकभाते हैं मचौर्टी परिंड पे तो उसे हम रखरिंग भीपोजिटर बॉलते हैं जैसे हम किष्टे मुधा झाह आपके parents देखा होगा कि हम किष्ट जमा करा रहे हैं तो वो 100 रुप्य, 1000 रुपय की किष्ट जा रही है तो हर मीने, हर साल जा हर 6 मीने वोट depend करता है organization to organization जा scheme to scheme तो हम जमा करा रहे हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं recurring deposit account clear हो गया होगा आपको student से point the student's next point आ जाता है हमारा fixed deposit account the student's next point है हमारा fixed deposit account a fixed deposit is repayable after the expiry of the specified period the period may vary from 6 month to 5 year तो students दिहां से सुनो fixed period, say fixed deposit, fixed period मतलब fixed period, FD आपने सुना होगा word FD आप बच्पन से थुन रहोगे हां भी bank में FD करवाई है तो students जो fix उसी को बोलते हैं fixed deposit, fixed deposit का मतलब होता है कि हम कुछ fixed period के लिए पैसे जमा करवा सकते हैं और उस fixed period के पूरे होने के बाद हमें कठे पैसे हमें मिल जाते हैं और बिद ब्याज के साथ तो हम उसे बोलते है fixed deposit जो fixed deposit का ब्याज होता है वो journal deposit से मतलब जादा होता है जैसे saving deposit account था उससे जादा होता है तो इसलिए जैसे for example आज मैं कोई पैसे जमा करवा रहा हूं तो वो मेरा एक साल बाद के लिए मैंने क्या किया है पैसे जमा करवाया है तो जो bank होगा हमें एक तरह का diventure बना के देगा diventure की तरह अब आप सोच रहे हो diventure क्या होता है चलो आपको अभी बाद